इसरो ने आज अपना सौवा सेटेलाइट लॉंच करते हुए इतिहास रच दिया है PSLVC-40 के जरीए इसरो ने कर्टो से 2 सेटेलाइट को अंधरिक्ष में प्रक्षेपित किया इस सेटेलाइट को आए इंदा स्काय नाम दिया गया है क्योंकि ये पाकिस्तान स्थित आतंकी ठिकानों पर पैनी नज़र रखेगा वही इसरो की स्काम्याबी से पाकिस्तान बुरी तरह बॉक लागया है तालियों की गड़गडा हट के बीच इसरो ने आज सुभा 9 बचकर 28 मिनट पर PSLV-C के जरीए एक साथ 31 सुभ ग्रह लाँच किये यह प्रक्षेपण इसरो का इस साल का पहला प्रक्षेपण है बताया जा रहा है कि 710 किलोग्राम का कर्टो सेट टू सीरीज मिशन का प्राप में कुप रहा है भेजे गए को लेक 37 उब ग्रहों में से 3 भारतिया हैं जबके अमारिका के 19, 5 दक्षिन कोरिया और एक एक कनाडा, फ्रांस, प्रिटेन और फिनलैंड के हैं यह लाँचिंग भारत के लिए इसलिए भी खास है क्योंकि इससे पहले PSLV-39 विशन फेल हो गया था और भारतिय वेग्यानिकों ने एक बार फिर इसकी मरंबत करके फिर से इसे लांच किया है इसरों को मिली सफलता के बाद माना जा रहा है कि भारत के पास अब एक जासूस आ गया है जो प्रित्वी पर होने वाली गतिविदियों पर नजदी की सिन नज़र रखेगा कर्टो सेट का मकसद उच गुडवत्ता वाली तस्वीरे भीजना है इसका इस्तिमाल नक्षे बनाने में किया जाएगा इसमें मल्टी स्पेक्टरल कैमरे लगे हुए हैं इससे तटवर्ती इलाकू, शेहरी ग्रामेंट शेत्र, सडको और जल्वित्रन आधी की निगरानी की जा सकेगी बताया जा रहा है कि कर्टोसेट 2 सीरीज के सेटिलाइट का इस्तिमाल पहली बार 2016 में सर्जिकल स्ट्राइक के वक्त भी हुआ था सेना को लोसी पर आतंकियों के लाउंच पैट तबहा करने में इसी सीरीज के सेटिलाइट से काफी मदद मिली थी जाहिर है कि इन उपक्रउ की सफलता पूर्वक लाउंचिंग भारत के लिए कितने मायने रखती है लेकिन भारत की सुपलब्डी से पाकिस्तान में हलचल मच गई है पाकिस्तान के विदेश मंत्राले ने कहा कि भारत जिन उपक्रहों का प्रक्षेपन कर रहा है अगर ऐसा होता है तो इसका शेटर पर गलत प्रभाव पड़ेगा